हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही मज़े में होंगे। ठीक है, आज मैं बताने वाला हूँ कक्षा नौवीं का सबसे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन। बहुत सारे बच्चों का कमेंट्स आ रहा था कि सर ये वाले क्वेश्चन हमें बता दो, तो हम बताएंगे आज सर समीकरण का प्रयोग करके सवाल बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ठीक है, आपके पास क्वेश्चन क्या है, 103 गुणित 107। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं एग्जाम में कि डायरेक्ट इनका गुणा करके आ जाते हैं, लेकिन वो गलत तरीका है। ठीक है, आज हम सही तरीका सीखेंगे, बिल्कुल सूत्र से सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखो क्या है आपके पास 103 गुणा 107। सबसे पहले हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं, देखो इसको हम क्या लिखेंगे, 100 प्लस 3 लिखेंगे, और फिर इसको क्या लिख सकते हैं, 107 को 100 प्लस 7 लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम इसका फॉर्मूला बताएंगे। ठीक है, इसके इसमें फॉर्मूला कौन सा लगेगा वो देख लो। तो यहाँ लिख लेना आप सूत्र। ठीक है, इसके साथ फॉर्मूला लगेगा आपके पास x प्लस ए और x प्लस बी। ठीक है, इस वाले फॉर्मूले में तो ये सवाल आपका बना हुआ है। अब हमें किस में कन्वर्ट करना है वो बताता हूँ। तो इसके बराबर कौन सा फॉर्मूला होता है, वो होता है x square plus A plus B into में एक्स फिर प्लस ए बी, यानी कि इस इस फॉर्म में हमें सवाल कन्वर्ट करना है। तो आइए बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा। ठीक है, देखो एक्स स्क्वायर सौ रखेंगे और ए और बी, तो ए अपना तीन हो जाएगा और बी अपना सात हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना आप। तो एक्स स्क्वायर कितना होगा, हंड्रेड का स्क्वायर यानी कि सौ का स्क्वायर, ये सौ का स्क्वायर, फिर बीच में प्लस, ये प्लस, ठीक है, ए प्लस बी यानी कि तीन और सात लिखेंगे, तीन प्लस सात, ठीक है, इंटू में क्या है एक्स यानी कि हंड्रेड, सौ लिखेंगे, फिर प्लस ए इंटू बी यानी कि ए और इंटू बी यानी कि तीन और सात, तीन गुणा सात। ठीक है, कुछ नहीं किया हमने, सिर्फ इनके मान रखे यहाँ तक तो। ठीक है, क्लियर। अब देखो यहाँ से हमारा सवाल सोल्व होगा। देखो सौ का स्क्वायर कितना होता है, दस हजार। जब सौ का गुणा सौ में करेंगे तो कितना आएगा, दस हजार ही आएंगे ना। ठीक है, ये लिख दिया हमने, बीच में प्लस सात और तीन दस, ये दस, ठीक है, फिर गुणे में क्या है, हंड्रेड है, यानी कि दस का गुणा जब सौ सौ से करेंगे कितना आएगा, एक हज़ार, यहाँ एक हज़ार लिख दूँ मैं, ठीक है, प्लस ये कितना हो गया, इक्कीस, ये इक्कीस लिख दिया मैंने, यहाँ तक क्लियर। ठीक है, अब इसको आपस में जोड़ लो इन सबको, तो दस हज़ार नहीं एक हज़ार कितने होंगे, ग्यारह हज़ार और ग्यारह हज़ार इक्कीस। आपका फाइनल आंसर क्या आ गया, ग्यारह हज़ार इक्कीस। ठीक है, यही आपका आंसर है। ठीक है, आइए इसी का हम अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। इसी प्रश्न वाली का ये दूसरा क्वेश्चन है, इसको भी हम वैसे ही सोल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो पिचाणु को हम कैसे लिख सकते हैं, सौ माइनस फाइव, और इसको हम कैसे लिखेंगे, सौ माइनस चार, यानी कि सौ से कितना कम है वो हमने लिखा है, ठीक है। इसमें जो फॉर्मूला लगेगा आपका, यहाँ लिख देता हूं मैं सूत्र, ये हो जाएगा, फॉर्मूला वही रहेगा, सिर्फ इसमें माइनस आ जाएगा। देखो x माइनस ए और x माइनस बी बराबर क्या होगा आपका, फॉर्मूला याद हो गया होगा अब तो आपको, होगा आपका x square minus A plus B x plus A B, ठीक है। यहाँ पर माइनस है इसलिए हमने यहाँ पर माइनस लगाया है, ठीक है, आप चिंता नहीं करना है, ठीक है। अब मान रख दो, ठीक है, एक्स स्क्वायर यानी कि सौ का स्क्वायर, ठीक है, minus minus A plus B यानी कि ए क्या अपने पास पाँच, बी अपने पास क्या है चार, तो यहाँ क्या लिखेंगे हम पाँच प्लस चार, ठीक है। एक्स इसके इंटू में एक्स है यानी कि एक्स के अपने पास सौ, यहाँ पे सौ रख देते हैं, फिर प्लस ए इंटू बी यानी कि पाँच और चार, पाँच इंटू चार, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखो यहाँ से हम इसको और अच्छे से सोल्व कर लेंगे। देखो सौ का स्क्वायर कितना होता है, मैंने बताया पिछले क्वेश्चन में, ठीक है, फिर माइनस पाँच और चार कितने होते हैं नौ, जब नौ का गुणा हम फिर हंड्रेड में करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ सौ, तो मैं डायरेक्ट यहाँ नौ सौ लिख देता हूँ, ठीक है, प्लस पाँच चौक बीस, ये बीस, यहाँ तक क्लियर, ठीक है। अब देखो जब आपका दस हज़ार में से नौ सौ माइनस होंगे तो कितना बचेगा आपके पास, जल्दी से बता दो, नौ हज़ार सौ कितना बचेगा, नौ हज़ार सौ बचेगा, फिर प्लस बीस प्लस बीस, तो आपका जो फाइनल आंसर निकल के आएगा वो क्या आएगा नौ हज़ार एक सौ बीस, यही आपका आंसर है, ठीक है। इसका एक क्वेश्चन और है वो भी हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसका लास्ट क्वेश्चन बचा है, ठीक है। इन क्वेश्चन में से एक न एक तो क्वेश्चन आपका अर्धवार्षिक में आएगा ही सही, ठीक है। अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखो हमें सिर्फ सौ से ज़्यादा और सौ से कम वाले ही लिखने हैं, ठीक है। देखो एक सौ चार है तो ये कितने ज़्यादा है सौ से, यहाँ लिख सकते हैं हम सौ प्लस एक सौ चार, चार ज़्यादा है, ठीक है। फिर छियानवे कितना कम है सौ से, वो हमें लिखना पड़ेगा, तो ये है, ये हो जाएगा आपका सौ माइनस चार, ठीक है, यहाँ तक क्लियर, ठीक है। अब इसमें जो फॉर्मूला लगेगा आपका, यहाँ पर देख लेना यार आपसे, ठीक है। हाँ, अब देखो यहाँ पर जो आपका फॉर्मूला लगेगा वो क्या होगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये वाला फॉर्मूला आपका यहाँ पर लगेगा। देखो दिख रहा है A plus B A minus B, A भी सेम है और बी भी सेम है, ठीक है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। इसके बराबर क्या होता है आपका वो देखो सबसे पहले, तो ये होता है A square minus B square, ठीक है। अब सवाल आराम से बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ए क्या है अपने पास सौ और बी क्या है अपने पास चार, तो ए का स्क्वायर यानी कि सौ का स्क्वायर ठीक है, फिर माइनस, अब बी का स्क्वायर कितना होता है, यानी कि चार का स्क्वायर लिख दो यहाँ पर, यहाँ तक क्लियर, ठीक है। अब देखो सौ का स्क्वायर कितना होता है, याद हो ही गया होगा आपको, कितना होता है दस हजार, ठीक है, माइनस चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, ये सोलह, ठीक है। अब इनको घटा लो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जब दस हजार में से सोलह जाएंगे तो कितना बचेगा, नौ हजार नौ सौ चौरासी, ठीक है, यही आपका आंसर है, ठीक है। आशा करता हूँ आपको तीनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। तो थैंक यू दोस्तों।